हमारा chapter 2 में आगे और देख लेते हैं। chapter 2 जो हमारा स्टार्ट हो चुका है उसमें हमारा, हमने पहली प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था सिंगली रेनफोर्स्ड बीम के बारे में, डबली रेनफोर्स्ड बीम के बारे में, पूरा डिटेल में पूरा प्रीवियस वीडियो में आप देख सकते हैं। दूसरा, अब हम आगे चलते हैं वर्किंग स्ट्रेस मेथड पर। मैंने तीन मेथड बताए थे, working stress method, limit state method और ultimate load method. Working stress method, ultimate load method आपके syllabus में नहीं है, वर्किंग स्ट्रेस मेथड आपके syllabus में है। वर्किंग स्ट्रेस मेथड में को शुरू करने से पहले मैंने सिंगली रेनफोर्स और डबली के बारे में तो आपको बताया है, ठीक है। अब वर्किंग स्ट्रेस मेथड से हम डिफ्लेक्शन और क्रैकिंग निकालते हैं। ये मेथड अब हमारा कम यूज होता है, जहाँ पर I S code, uh, 456 2000 ने ये बोला है कि जहाँ पर अगर हमारा, उम, लिमिट स्टेट मेथड नहीं लग पाता है वहीं पर हम वर्किंग स्ट्रेस मेथड को यूज करें। वर्किंग स्ट्रेस मेथड को भी समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है, जिससे ये पता चले कि कहाँ इसमें कमियाँ हैं, क्यों, कहाँ पर ये यूज हो रहा है, ठीक है। जैसे डैम में यूज हो रहा है, पानी की टंकी बनाने में यूज हो रहा है, और भी कई स्थानों पर यूज हो रहा है, ठीक है। तो वर्किंग स्ट्रेस मेथड को शुरू करने से पहले, अ, कोई भी मेथड तो अजम्पशन आते हैं कि कौन-कौन से अजम्पशन माने गए हैं वर्किंग स्ट्रेस मेथड में, ठीक है। फिर ऐसे ही लिमिट स्टेट मेथड के भी हम अजम्पशन पढ़ेंगे, ठीक है। वर्किंग स्ट्रेस मेथड में, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वर्किंग स्ट्रेस मेथड, ठीक है, ये भी काफ़ी, अ, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट, और अजम्पशन काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये पेपर में आते हैं आपके, ठीक है। अ, पॉलिटेक्निक के पेपर में अजम्पशन पूछ लिए जाते हैं कि वर्किंग स्ट्रेस मेथड में सिंपल बेंडिंग के क्या बताओ आप, अजम्पशन बताओ, ठीक है। Assumption in theory of simple bending for RCC beam, ये हमारे जो अजम्पशन है हमने कुछ उसमें भी पढ़े हुए हैं सोम में, जब हमने सिंपल बेंडिंग पढ़ा था, ठीक है, वो वाला chapter. और मैं पहले ही बता चुका हूँ कि जो RCC है वो सोम, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल और कंक्रीट टेक्नोलॉजी का कंबाइंड रूप है, ओके। अब बात कर लेते हैं, पहला पॉइंट आता है कोई भी क्रॉस सेक्शन, ठीक है, कोई भी क्रॉस सेक्शन बेंडिंग से पूर्व जो समतल में था, ठीक है, और बेंडिंग के पश्चात भी समतल में रहेगा, ठीक है। कोई भी क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन के बारे में हम बता चुके हैं, बेंडिंग से पूर्व समतल में है तो वो, अ, बेंडिंग के पश्चात भी समतल में रहेगा, पहला पॉइंट। इसका मतलब ये होता है कि जो आपका स्ट्रेन है वो बल शून्य रेखा की दूरी के समानुपाती होता है, ठीक है। जो हमारा स्ट्रेन है, ठीक है, वो किसके समानुपाती है, न्यूट्रल लेयर की जो दूरी होगी ऊपरी सिरे से, ठीक है, उसके दूरी के क्या होगा, समानुपाती होगा, इसका मतलब है। दूसरा आता है, दूसरा पॉइंट आता है हमारा कार्यकारी सीमा के अंदर, कार्यकारी सीमा कह दो या फिर कह दो हुक की लिमिट के अंदर, ठीक है, प्रत्यास्थ सीमा के अंदर, ठीक है, प्रत्यास्थ सीमा के अंदर क्या कह रहे हैं हम, कंक्रीट तथा स्टील पूर्ण रूप से प्रत्यास्थ माने जाते हैं। पूर्ण रूप से प्रत्यास्थ मतलब इलास्टिक माने जाते हैं। तो जो तुम्हारा स्ट्रेस है वो स्ट्रेन के क्या होता है, समानुपाती होता है। हुक का नियम इस पर पूरी तरह से वैलिड है, ठीक है, ये हम पहले भी बता चुके हैं जब वर्किंग स्ट्रेस मेथड और लिमिट स्टेट मेथड दोनों में हमने कंपैरिजन किया था, ठीक है। इलास्टिक का मतलब ये होता है कि जब हम कोई पिंड पर कोई फोर्स लगाते हैं और फोर्स को हटा लेते हैं तो वो पुनः अपनी प्रारंभिक स्थिति में आ जाता है, ठीक है। और स्ट्रेस जो होता है वो स्ट्रेन के समानुपाती होता है, जितना स्ट्रेस बढ़ेगा उतना ही हमारा स्ट्रेन आएगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट आता है हमारा कार्यकारी भार पर, जो हमारा कार्यकारी मतलब वर्किंग लोड पर कंक्रीट तथा स्टील का स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम जो संबंध होता है वो एक सीधी सरल रेखा में रहता है, ठीक है। कार्यकारी लोड पर, वर्किंग लोड पर कंक्रीट तथा स्टील का स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम संबंध एक सीधी सरल रेखा में होता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट है सभी तनन प्रतिबल जो होते हैं, जो जितने भी तनन प्रतिबल आएंगे वो रेनफोर्स, रेनफोर्समेंट स्टील वहन करता है और कंक्रीट इससे पूर्णतः मुक्त माना जाता है, ठीक है। हम ये बोल रहे हैं कि जितना भी तनन आएगा, जितना भी टेंशन आएगा बीम में, वो हमारा क्या, आ, क्या वहन करेगा, वो स्टील वहन करेगा, रेनफोर्समेंट स्टील। और जो पूरा हमारा कंप्रेशन आएगा, ठीक है, वो दोनों कर सकते हैं, लेकिन हमारा कंक्रीट वहन करेगा, ठीक है। तो सभी तनन, जो जितने भी तनन प्रतिबल आएंगे वो हमारा रेनफोर्समेंट स्टील वहन करेगा, ये अजम्पशन माना गया है, ठीक है। फिफ्थ आता है आपका कंक्रीट तथा स्टील में जो बॉन्ड होता है वो स्टील की इलास्टिक लिमिट तक परफेक्ट होते हैं। इलास्टिक लिमिट के अंदर अगर बोला जाए स्टील की, स्टील की इलास्टिक लिमिट के अंदर वो परफेक्ट माने जाते हैं कि दोनों एक दूसरे से परफेक्ट जुड़े हुए हैं, जो बॉन्ड है वो एक दूसरे से उन्होंने परफेक्ट बॉन्ड बनाया हुआ है, ठीक है, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट आ जाता है। सिक्स पॉइंट आ जाता है कंक्रीट को दबाते समय रेनफोर्समेंट स्टील तथा कंक्रीट में किसी भी प्रकार के प्रारंभिक प्रतिबल नहीं उपजते हैं, नहीं होते हैं, ठीक है। जब हमारा पहली बार जब हम कंक्रीट को दबाएंगे या लोड आएगा तो हमारा कंक्रीट को दबाते समय रेनफोर्समेंट स्टील और कंक्रीट में प्रारंभिक प्रतिबल नहीं उपजते हैं अंतिम कुछ समय बाद, ठीक है। सेवन पॉइंट है इस्पात तथा कंक्रीट के यंग मॉडुलस, इस्पात तथा कंक्रीट के यंग मॉडुलस, स्टील का यंग मॉडुलस ई एस इससे डिनोट करते हैं और कंक्रीट का किससे, ई सी से, ठीक है।
इस्पात तथा कंक्रीट के यंग मॉडुलस जो होते हैं उनको क्या माना जाता है, कांस्टेंट माने जाते हैं। और इन दोनों का जो रेशो होता है वो कहलाता है मॉड्यूलर रेशो। वो क्या कहलाता है, मॉड्यूलर रेशो, ठीक है। मॉड्यूलर रेशो या फिर मापांक अनुपात कहते हैं, ठीक है। किस किस का रेशो, ई एस और ई सी का, ठीक है। इसको स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, मॉड्यूलर रेशो को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। ई एस अपॉन ई सी दोनों का जो रेशो होता है वो कहलाता है आपका मॉड्यूलर रेशो कहलाता है, ठीक है। गणनाओं में जब हम आगे गणना करेंगे, जो कैलकुलेशन करेंगे, उसमें जो स्मॉल एम मॉड्यूलर रेशो का जो मान है वो निकाला जाएगा दो सौ अस्सी upon three sigma C B, three sigma C B C. S S C में कई बार क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया जाता है कि मॉड्यूलर रेशो का मान किस तरीके से, किस फॉर्मूले से निकालते हैं, तो दो सौ अस्सी upon three, three sigma C B C, ठीक है। सिग्मा सी बी सी क्या है, ये बेंडिंग में, ठीक है, बेंडिंग में कंप्रेशन, अनुज्ञेय कंप्रेशन स्ट्रेस है, ठीक है, permissible compression stress in bending, ठीक है। बी मतलब बेंडिंग और सी मतलब कंप्रेशन, ठीक है, किसमें, अनुज्ञेय, ठीक है, अनुज्ञेय प्रतिबल है, ठीक है। अब आता है ई एस। ई एस जो होता है स्टील का कितना होता है, ये पहले भी पढ़ा होगा, दो गुणा दस की पावर पाँच न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ये हमें पता होता है स्टील का। और ई सी कैसे निकालते हैं, ई सी निकालते हैं पाँच हज़ार अंडररूट में एफ सी के, ठीक है, पाँच हज़ार अंडररूट में एफ सी के, इस तरीके से हम क्या निकाल लेते हैं, ई सी निकाल देते हैं। तो आपके पास में ई एस भी है, ई सी भी है, मॉड्यूलर रेशो निकाल सकते हैं, बट हम मॉड्यूलर रेशो जो निकालते हैं दो सौ अस्सी upon three S sigma C B C. Modular ratio का सबसे इंपॉर्टेंट यूज ये रहता है कि जब हमारा जो सेक्शन है, जो कंक्रीट, कंक्रीट और स्टील दोनों से मिलके बना होता है, तो हम उसको इक्विवेलेंट सेक्शन बनाना चाहते हैं, मतलब एक कंबाइंड सेक्शन बनाना चाहते हैं, उसको अलग-अलग ना रिप्रेजेंट करके ये नहीं कहेंगे कि कंक्रीट का इतना पार्ट है और स्टील का इतना पार्ट है, तो हम उसको एक कंबाइंड, एक इक्विवेलेंट एरिया में कन्वर्ट कर लेते हैं, एक इक्विवेलेंट सेक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो वहाँ पर ये एम का यूज होता है, ठीक है। तो अब आता है, जैसे मानो आपके सामने आया पाँच हज़ार अंडर रूट में एफ सी के, ठीक है। अब एफ सी के क्या है, ये है तुम्हारी करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ। करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ कैसे निकल के आती है, जब आप 28 दिन की तराई के बाद में, जब आपने कोई क्यूब लिया, क्यूब का क्या साइज रहता है, 150 बाई 150 बाई 150 या 150 सेंटीमीटर क्यूब का तुम्हारे पास में क्या है, तुम्हारा क्यूब है, और आपने सैंपल लिया, ठीक है, सैंपल लेने के बाद में 28 दिन की तराई की, और तराई करने के बाद में उसको कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मशीन से तोड़ के देखा, अगर हमने लिख दिया, ये लिख दिया एम ट्वेंटी, तो उसकी 28 दिन तराई करने के बाद में उसकी जो सामर्थ्य है वो 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आनी चाहिए, ठीक है। इस 20 को, इसी को क्या कहते हैं हम, करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ कहते हैं, या हिंदी में बोलते हैं अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, ठीक है। इसी को हम एफ सी के, ठीक है, बोलते हैं। एफ सी के को यहाँ पर वैल्यू रख देंगे तो ई सी निकल के आ जाएगा हमारे पास में, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आए, अजम्पशन समझ में आए। अब आगे और देखते हैं चीज़ों को, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं स्ट्रेस किसके बारे में, ठीक है। स्ट्रेस मतलब प्रतिबल के बारे में। वर्किंग स्ट्रेस मेथड जो है वो प्रतिबलों पर फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेता है, ठीक है। उन चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। हमारे पास में तीन प्रकार की स्ट्रेसेस हैं, ठीक है। एक अल्टीमेट स्ट्रेसेस, वर्किंग स्ट्रेसेस और एक्चुअल स्ट्रेसेस। हमारा जो स्ट्रेस उत्पन्न जो होता है वो हमारा तीन प्रकार से आता है हमारा, ठीक है। कैसे कैसे, एक तो टेंशन में, एक तो टेंसाइल स्ट्रेसेस हो सकती है, ठीक है। दूसरा हमारा कंप्रेशन में, कंप्रेसिव स्ट्रेसेस, कंप्रेसिव स्ट्रेसेस हो सकती है हमारी, जो संपीड़न में होगी, कंप्रेसिव स्ट्रेसेस। तीसरी होती है हमारी सीयर स्ट्रेसेस, कर्तन में सीयर स्ट्रेसेस, ठीक है, सीयर स्ट्रेसेस। हमारे पास में टेंसाइल में एक या टेंसाइल स्ट्रेसेस हो सकती है, हमारे पास में कंप्रेसिव स्ट्रेसेस हो सकती है और सीयर स्ट्रेसेस हो सकती है, ठीक है। तो तीन प्रकार से। अभी हम बात कर रहे हैं अल्टीमेट स्ट्रेसेस के बारे में। इसको बोलते हैं चरम प्रतिबल। चरम प्रतिबल मतलब एक मैक्सिमम पीक स्टेज ऐसी, उसके बाद में हमारा कोई भी स्ट्रक्चर टूट जाए उसको बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेसेस, ठीक है। स्ट्रेसेस कब उत्पन्न होंगी? जब हमारा मानो ये कॉलम है या बीम है, ठीक है, इस पर हमारा लोड आ रहा है, तो इस लोड के कारण, पी लोड के कारण कंक्रीट में क्या उत्पन्न होंगी? स्ट्रेसेस, ठीक है। तो हम ये कह दें ये पी मैक्सिमम लोड के कारण, मतलब मैक्सिमम लोड अल्टीमेट, इस लोड के कारण बस ये टूटने ही वाला हो तो उस या टूट जाए उस स्ट्रेसेस पे, उस, उस स्ट्रेसेस को क्या कहते हैं? अल्टीमेट स्ट्रेसेस के इससे ज़्यादा वो ये कॉलम वहन नहीं कर पाएगा, ठीक है, उसको बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेस। जैसे अब एग्जाम्पल में हम समझ लेते हैं, जैसे एम फिफ्टीन है, ठीक है, एम मतलब मिक्स, ठीक है, एम फिफ्टी मतलब करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ। जो करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ है कंक्रीट की, इसको हम फिफ्टीन लिखा है, तो फिफ्टीन को हम मान के क्या चल रहा है, ये हमारा अल्टीमेट स्ट्रेसेस है, ठीक है। इसी पर हमें फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेनी है। ऐसी एफ ई ढाई सौ है या एफ ई चार सौ पंद्रह है, ठीक है, फोर वन फाइव, ठीक है। अब इसको हम क्या मान रहे हैं, इसको, इसको बोलते हैं एफ ई, इसको बोलते हैं yield strength, yield strength, yield stress बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एक अल्टीमेट स्ट्रेसेस है। जो चार सौ पंद्रह है इसको क्या कहते हैं, यील्ड स्ट्रेस, इसको, इसका यूनिट न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसी स्ट्रेसेस जिस पर कोई भी स्ट्रक्चर फेल हो जाए उसको बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेसेस। हम अल्टीमेट तक कभी भी हम कंक्रीट को या कोई भी स्ट्रक्चर को नहीं पहुंचाते हैं, ठीक है। हम उसमें कुछ ना कुछ फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेते हैं और फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेकर तब हम उसको डिजाइन करते हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार हमारा दूसरा आ जाता है, ठीक है, वर्किंग स्ट्रेस मेथड, ठीक है, जो वर्किंग में होगा, या सेफ स्ट्रेसेस, और भी नाम है इसका डिजाइन स्ट्रेसेस। तो हम जो है या तो हम जो लेंगे या वर्किंग स्ट्रेसेस बोल दो इसको, या तो सेफ स्ट्रेसेस बोल दो, या डिजाइन स्ट्रेसेस। तो हम कभी भी अल्टीमेट स्ट्रेसेस को डिजाइन नहीं करते। हम कितने किसको डिजाइन करते हैं, डिजाइन स्ट्रेसेस को। किसको, सेफ स्ट्रेसेस को। सेफ स्ट्रेसेस आएगा कैसा, ठीक है, या वर्किंग स्ट्रेस आएगा कहते हैं, ठीक है। अल्टीमेट स्ट्रेसेस में अगर हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड कर दें तो क्या आ जाएगा हमारा वर्किंग स्ट्रेसेस। और वर्किंग स्ट्रेस हम इसको ये कह देंगे कि इस पर हम इसको डिजाइन कर देते हैं, ठीक है। अब देखो मैंने लेके दिखाया है, स्टील, स्टील के लिए जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेते हैं, जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेते हैं वो लेते हैं 1.78, ठीक है। जैसे एफ ई ढाई सौ के लिए, एफ ई चार सौ पंद्रह के लिए, एफ ई पाँच सौ के लिए, एफ ई पाँच सौ पचास के लिए अगर आपको सेफ स्ट्रेसेस निकालना है या वर्किंग स्ट्रेसेस निकालना है तो ये स्टील के लिए आ गया, इसको लिखते हैं सिग्मा एस टी, ठीक है, स्ट्रेस इन टेंशन में, ठीक है, स्टील, ठीक है, स्टील की स्ट्रेसेस है इन टेंशन में, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, जैसे ये एफ ई, ये क्या है तुम्हारा अंतिम, अंतिम ultimate stresses divide by factor of safety 1.78, जो भी आए यूनिट कितना हो गया न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। कंक्रीट के केस में कैसे लेंगे, कंक्रीट के लिए जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चलेंगे वो कितनी लेके चलेंगे, 3, ठीक है। जैसे M fifteen, M fifteen, M twenty, M twenty five, अब ये जो 20 है या 15 है या 25 है, ये क्या है, अल्टीमेट स्ट्रेसेस। अल्टीमेट में हमने डिवाइड किया फैक्टर ऑफ सेफ्टी से, जैसे 20 डिवाइड बाई 3 या 15 डिवाइड बाई 3, तो कितना आया 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो जो हम वर्क करेंगे वो 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। तो हमारा जो है, जो कोई भी स्ट्रक्चर है वो हमारा 20 का लोड ले सकता है, ठीक है, बट हम कितने के लिए डिजाइन कर रहे हैं उसको फैक्टर ऑफ सेफ्टी मतलब 5 के लिए, ठीक है। हमें पता है कि वो 15 ले सकता है, बट हम कह रहे हैं 5 के लिए डिजाइन करके चलेंगे। हम उसको पहले से ही ओवर सेफ डिजाइन कर रहे हैं, काफ़ी डिजाइन ओवर सेफ तो नहीं कह सकते, हाँ पहले कि इतना अगर उस पर 20 आ जाता है तो वो टूट जाएगा, ठीक है, लेकिन हम कंसीडर कर रहे हैं कि 20 तक भी वो आ जाए तो टूटे ना, लेकिन जैसे ही थोड़ा सा भी ज़्यादा हुआ वो स्ट्रक्चर टूट जाएगा, ठीक है। फिर आता है डायरेक्ट कंप्रेशन। अगर किसी स्ट्रक्चर पर जैसे कॉलम है उस पर डायरेक्ट कंप्रेशन आ रहा हो तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना लेके चलते हैं, कंक्रीट के केस में 4 लेके चलते हैं, ठीक है, डायरेक्ट कंप्रेशन के केस में। ये चीज़ें समझ में आई, ये सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। थर्ड आता है हमारा पहला अल्टीमेट स्ट्रेसेस, दूसरा वर्किंग स्ट्रेस या safe stress design stresses, third आता है एक्चुअल स्ट्रेसेस। एक्चुअल मतलब वास्तविक प्रतिबल। तो वास्तविक प्रतिबल क्या होते हैं, जब हमारा किसी भी स्ट्रक्चर पर लोड लगा, ठीक है, किसी भी स्ट्रक्चर जैसे कॉलम पर लोड लगा, उसके कारण उसमें कितने स्ट्रेसेस उत्पन्न हुए उसी समय, उसको कहते हैं एक्चुअल स्ट्रेसेस, ठीक है। हम इन चीज़ों को मान के चल रहे हैं, बट ये उस समय जब हमारे लोड लग रहे होंगे उस समय कितना स्ट्रेसेस उत्पन्न हो रहा होगा उसको कहते हैं एक्चुअल स्ट्रेसेस, ठीक है। तो समझ में आया आपके तीनों स्ट्रेसेस और फैक्टर ऑफ सेफ्टी कैसे लेते हैं और किस तरीके से हम इनका सिग्मा सीवी और या सिग्मा एस टी का प्रयोग करेंगे। स्टील के केस में मैंने बताया 1.78 लेके चलते हैं, ठीक है। और दूसरा कंक्रीट के केस में कितना बताया, ठीक है, थ्री बताया हमने फैक्टर ऑफ सेफ्टी, ठीक है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना बताया, थ्री बताया, और डायरेक्ट कंप्रेशन के केस में कितना बताया, फोर बताया, ठीक है। कंक्रीट में हम थ्री मान के चल रहे हैं, और जबकि हमारा स्टील में कितना लेके चल रहे हैं, वन पॉइंट सेवन एट, डेढ़ गुने से थोड़ा सा ज़्यादा। इसलिए क्यों कर रहे हैं हम ऐसा, क्योंकि हमारा जो स्टील होता है वो काफ़ी एक्सपेंसिव मटेरियल है, ठीक है, उसको हमें मंगाने में काफ़ी खर्चा होता है और काफ़ी महंगा आता है, इसलिए हम वन पॉइंट सेवन एट से ही फैक्टर ऑफ सेफ्टी से इतना ही काम चल जा रहा है। दूसरी चीज़, वो उतना ही हमें स्ट्रेंथ दे रहा है, ठीक है। तो हमने वन पॉइंट सेवन एट से किसके लिए, स्टील के लिए, कंक्रीट के लिए थ्री हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी, और डायरेक्ट कंप्रेशन के केस में फोर फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चल रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आई, ठीक है। आगे देखते हैं बाकी बॉन्ड स्ट्रेस के बारे में बात कर लेते हैं। जब इस तरीके से हमारा स्टील है और वो कंक्रीट में इस तरीके से जकड़ा हुआ है, इस तरीके से जब हम इसको खींचेंगे तो कंक्रीट इसको रोक के रखना चाहेगा, ठीक है। जब हम तो इन दोनों के बीच में जो बॉन्डिंग स्ट्रेस है, वो जो बॉन्डिंग स्ट्रेंथ है वो अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। निकालते कैसे बॉन्ड, बॉन्ड स्ट्रेस, इसको हम टाउ बी डी से रिप्रेजेंट करते हैं। निकालेंगे, जैसे मानो ये तुम्हारा स्टील है, मतलब इसका पूरा परिधि तो कितना होता है पाई डी, और इसकी लेंथ एल, और टी क्या है फोर्स तुम्हारा, ठीक है। जैसे मानो टी तनाव में अगर तुम इस तरीके से फोर्स दे रहे हो तो वो फोर्स हो जाएगा, ठीक है। स्टील पर जितना फोर्स लगेगा, जैसे जो मैं खींच रहा हूँ उसको जितना फोर्स लगेगा वो टी से हमने मल्टीप्लाई कर दी। क्योंकि स्ट्रेस बराबर होता है area into area into force, ठीक है, फोर्स, ठीक है, पृथ्वी area into force, oh sorry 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 प्रति प्रतिबल बराबर होता है, सॉरी सॉरी प्रतिबल, जैसे बॉन्ड स्ट्रेस है, स्ट्रेस मतलब क्या होगा, बल बट्टे क्षेत्रफल, इस तरीके से निकल के आएगा, ठीक है। तो हमने हमें यहाँ पर टी निकाला था, तो टी निकाला था तो टी आता है ऐसे पाई डी, ठीक है, pi D into L into tau B D, ठीक है। और टाउ बी डी निकालना हो तो टी फोर्स न्यूटन और ये एरिया, तब हमारा टाउ बी डी का क्या बनेगा, टाउ बी डी, तब हमारा क्या आएगा न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है, तब हमारी स्ट्रेस निकल के आएगी, ठीक है। थोड़ा गलत हो गया था, ठीक है। अब हम बात करते हैं, जैसे हमारे पास में प्लेन वार, ठीक है, हमारे पास में प्लेन वार है, माइल्ड स्टील की है, उस पर इस तरीके से बार होगी तुम्हारी, उस पर कोई इस तरीके से मतलब डिफॉर्म नहीं होगी या फिर उस पर मतलब कोई भी रेशा नहीं होंगे, ठीक है। तब हम जो टाउ बी डी है वो टाउ बी डी लेंगे, जितना टाउ बी डी दे रखा होगा उतना लेंगे, ठीक है। हमारे पास में आती है डिफॉर्म बार। डिफॉर्म बार मतलब इस तरीके से होती है, जो आज के टाइम में जो स्टील है आपने देखा होगा कि उस पर ना इस तरीके से रेसे होते हैं, इस तरीके से रेसे, मतलब एकदम से गोल गोल होते हुए रेसे जाते हैं, उसको हम डिफॉर्म बार कहते हैं। जब हमारी डिफॉर्म बार आएगी तो वो हमारा उसकी जो टाउ बी डी है उसकी स्ट्रेंथ ये मानो सिक्सटी टाइम बढ़ जाती है। कितने परसेंट? साठ परसेंट बढ़ जाती है। तो साठ परसेंट को हम इस तरीके से टाउ बी डी जो होगा प्लेन स्टील का, उसमें हम वन पॉइंट सिक्स की मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, जो भी आ जाएगा वो टाउ बी डी हम लेके चलेंगे। तो कितना बढ़ जाता है, सिक्सटी परसेंट। ओके, अब बात करते हैं डायरेक्ट कंप्रेशन। अगर हमारा जो, जो सरिया है या जो मेंबर है वो डायरेक्ट कंप्रेशन में है तो उसकी जो स्ट्रेंथ है टाउ बी डी कितना बढ़ जाएगा, पच्चीस परसेंट और बढ़ जाएगा, ठीक है। मानो जैसे मानो इस तरीके से है डायरेक्ट कंप्रेशन, मैंने इसको ऐसे पकड़ रखा है और इस पे और इस तरीके से कंप्रेशन और आ जाए, ठीक है, तो हम क्या करें वो पच्चीस परसेंट और बढ़ जाएगा। तो टाउ बी डी में वन पॉइंट टू फाइव की और मल्टीप्लाई हो जाएगी, पच्चीस परसेंट और एक्स्ट्रा हो गया, ठीक है। तो इन चीज़ों के बारे में हम देख लेते हैं। बॉन्ड स्ट्रेस समझ में आया? बॉन्ड स्ट्रेस मतलब इस तरीके से उसकी कितनी स्ट्रेंथ है या कितनी स्ट्रेस है जब हम उसको खींचेंगे, तो बॉन्ड स्ट्रेस जो होनी चाहिए वो अच्छी होनी चाहिए, किसकी, कंक्रीट और स्टील की। ओके।